अभी जैसे गांव की कोई katha हो और गेहूं की कटाई होती रहे, कितनों बड़ा वक्ता आ जाए, गांव वाले पहले खेत काटेंगे, उसके बाद तुम्हारी katha सुनने जाएंगे। अगर गेहूं पक गया हो, धान पक गया हो, खेत एकदम तैयार हो पक करके, तो पहले अपना खेत काटेंगे, उसके बाद जाएंगे katha सुनने, चाहे कोई भी आया हो। वैसे ही क्यों भाई, फसल पक गई है, बारिश हो जाएगी, फसल नष्ट हो जाएगी, 4-5 महीने की मेहनत है वो नुकसान हो जाएगी, इसलिए पहले खेत काटो, बाकी katha तो फिर कभी जीवन में सुन लेंगे। वैसे ही जिसको ये बात पता चल गई कि हमारे पास समय नहीं है, क्योंकि हम लोग तो बड़े अस्वस्थ हैं ना, हम लोग बहुत एकदम बेफिक्र है ना, हम तो मरेंगे ही नहीं, हम तो अमृत का घड़ा पी करके आए, हम तो 100 साल जिएंगे। हम लोग ऐसा सोचते हैं, हम लोग ये सोच करके बैठे हैं, इसलिए ना हम bhajan करते हैं, ना हमारी satsang में रुचि है, अब कुछ अच्छे कार्य में कोई, अरे कोई नहीं, अभी थोड़ी bhajan करने का समय है, जब बूढ़े हो जाएंगे तब bhajan करेंगे। जब आंख में जमे जाला और नाक से बहे नाला, तब क्या bhajan करेंगे? जवानी में जब bhajan करने का समय है तो हम कहते हैं नहीं नहीं अभी bhajan करने का समय नहीं, जब हम बुजुर्ग हो जाएंगे तब करेंगे, तब ऐसे ऐसे करेंगे। रोटी भी नहीं तोड़ पाए, न जाने कितने को हमने देखा है, katha करवाते हैं साहब बड़े लोगों को, वो तिलक नहीं लगा पाते, ऐसे हाथ पकड़ करके तिलक करते हैं, अभी हाथ कांपता है उनका। खाते हुए कायदे से एक दो लोग तो ऐसे हैं जी वो रोटी भी कायदे से नहीं पकड़ सकते, ऐसे ऐसे करके खाते हैं, ऐसे ऐसे, ऐसी ऐसी कंडीशन है साहब, कायदे से हाथ चलता भी नहीं है। तो bhajan करेंगे? आप उनसे पूछिए bhajan करेंगे, उनसे bhajan होगा? bhajan नहीं होगा। आप जीवन भर मजा मारे हैं तो आप सोचेंगे 60 साल में बैठ के माला लेकर के हम साधु बन जाएं, कतई हो ही नहीं सकता। किसी भी बुजुर्ग को बैठा करके हमको दिखाइए कि अब bhajan वो करने लगे, बुजुर्ग बेचारा तो फ्रस्ट्रेट हो जाता है, दुखी हो जाता है घर में, कोई उसको पूछता नहीं ना, कोई उसके पास बैठ के बात नहीं करता। जब तक चलने लायक रहता है तब तक वो काम करता है, उसके बाद उससे कोई बात ही नहीं करता है, कोई बात ही नहीं करता है। कौन बुजुर्गों से कौन बात करता है? बच्चे सब अपने काम में लगे रहते हैं, सबको अपना अपना काम दिखाई देता है, कोई नहीं बात करता। इसलिए कोई भी व्यक्ति जितने भी हैं, समय रहते हम लोग भजन नहीं करते, समय रहते नहीं करते। जब हमारा समय निकल जाता है, जब हमारे पास समय नहीं रहता है, अंतिम क्षण में जब मरने के कगार पे आते हैं, तब हमारे स्वजन कहते हैं, बाबा राम राम कर लो, राम राम बोलो, राम राम कर लो, थोड़ा जप कर लो भगवान का। ऐसे लोग बोलते हैं, ऐसे बोलते हैं। लेकिन समय रहते हम लोगों को भजन करना चाहिए, समय रहते। और समय कितना है ये आप नहीं जानते, हम नहीं जानते, कोई नहीं जानता। आपके जीवन में जितना भी हो जा रहा है, जितना संभव है, वो चाहे नाम जप हो, चाहे katha श्रवण हो, चाहे कीर्तन हो, चाहे तीर्थ यात्रा हो, चाहे कोई धार्मिक अनुष्ठान हो, जितना आप जल्दी जल्दी कर लोगे, जितना जल्दी जल्दी कर लोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। जितना कर लोगे। आने वाले समय की गारंटी नहीं है साहब कि आने वाला समय आपको मौका देगा कि नहीं देगा, कोई गारंटी नहीं। इसलिए आने वाले भविष्य की जो हम लोग प्लानिंग करके बैठे ना भविष्य में हम ऐसा करेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे। भविष्य ने भविष्य कोई नहीं देखा है, भविष्य को कोई नहीं जानता है, कोई नहीं जानता। हम भी नहीं जानते कि कल क्या होगा, हमको भी नहीं पता है, आपको भी नहीं पता कि कल क्या होगा, कोई नहीं जानता इसको। हम लोग प्लान करके बैठे हैं 100 वर्ष का, 80 साल का, LIC करवाते हैं, 50 साल बाद वो हमको पैसा देता है। हर महीने 10-10 20-20 हजार हम जमा कर रहे हैं, मेहनत की कमाई सब दे दिए उसको, और पता लगा कंपनी ही भाग गई 50 साल के बाद। कोई नहीं जानता कि भविष्य में क्या होगा, जीवन में क्या होगा। इसलिए जितना आपके पास मौका है उतने का फायदा उठाओ, उतने का फायदा उठाओ। समय को गंवाओ मत, गंवाने से कुछ मिलेगा नहीं। इसलिए महाराज परीक्षित, आप सोचो कि कितनी बड़ी बात शास्त्रों में छुपी हुई है। हम लोग शास्त्रों को पढ़ते नहीं, हम लोग जानते नहीं। महाराज परीक्षित के पास 7 दिन का उनके पास समय था, 7 दिन का। और जैसे ही सुखदेव गोस्वामी का आगमन हुआ, महाराज परीक्षित एक भी मिनट गंवाए नहीं। वैसे तो हमारे यहाँ प्रथा है कि कोई संत महात्मा आए, katha प्रारंभ हो तो पहले पूजन होता है। कोई संत महात्मा आए तो तुलसी दल, प्रभु के चरणों में समर्पित करते हैं। उसके बाद महात्मा जी के चरणों में पुष्प आदि दे करके महात्मा जी का पूजन करते हैं, वंदन करते हैं, उसके बाद कुछ करते हैं। लेकिन सुखदेव गोस्वामी का महाराज परीक्षित पूजन भी नहीं किए, पूजन भी नहीं किए, बिल्कुल नहीं किए। वो प्रश्नों की झड़ी लगा दिए। बस उनका एक ही प्रश्न था कि म्रियमाणस्य किम कर्तव्य, मरने वाले व्यक्ति को क्या करना चाहिए। और मरने वाले केवल महाराज परीक्षित नहीं है, मरने वाले हम सब लोग हैं, हम सब मरने वाले हैं। लेकिन बस यही अंतर है कि महाराज परीक्षित को पता चल गया कि हमारे पास 7 दिन है, लेकिन और हम लोगों को पता नहीं है। तो महाराज परीक्षित तो खतरे में नहीं है, हम लोग खतरे में हैं। हम लोगों के सर पे खतरे की घंटी बज रही है कि कब हार्ट अटैक हो जाए, रात को सोए सुबह उठे तो पता लगा राम नाम सत्य हो गए, भैया ले चलो।